नमस्कार, रेडियो स्टडी में आपका स्वागत है। आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ पारिजात। एग्जाम में अगर आप टॉप करना चाहते हैं तो आपको आखिरी वक्त के कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स हम देना चाहेंगे जो कामयाबी दिलाएंगे आपको, पूरी उम्मीद है। जी हाँ, ये बात हम कर रहे हैं जी मेन 2022 सेशन की, सेशन 2 की। एग्ज़ाम जहां हम G E E, J E E main की परीक्षा देने वाले छात्रों के लिए ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स देना चाह रहे हैं, जो आखिरी वक्त पर जब वो तैयारी कर रहे होंगे अपने इस एग्ज़ाम के लिए, चुनौती के लिए, तो उनके बहुत ज़्यादा काम आने वाली टिप्स होंगी हमारी टिप्स। जेईई मेन जुलाई की सेशन की परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए 2022 की जेईई मेन की परीक्षा में अच्छे अंक अगर आप चाहते हैं तो इन टिप्स को आप ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। हमारी तरफ से आपको गिफ्ट है। जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन मेन 2022 सेशन 2, इस परीक्षा का आयोजन जुलाई के लास्ट वीक में होना है। हम हालांकि बहुत लेट हो गए, जुलाई का आखिरी दिन चल रहा है, लेकिन यह टिप्स आपको दूसरे एग्जाम्स में भी शायद काम आ जाए, या दूसरी बार जब कभी जेईई मेन की आप परीक्षा देंगे तब भी ये टिप्स काम आ सकते हैं। इस साल करीब सवा छः लाख विद्यार्थियों ने, या लगभग छः लाख उनतीस हज़ार विद्यार्थियों ने आवेदन किया है इस परीक्षा के लिए। सेशन 2 की परीक्षा 30 जुलाई को ख़त्म होने वाली थी, यानी कि कल ख़त्म हो गई। जेईई मेन की परीक्षा देने वाले जितने स्टूडेंट्स हैं उनको कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई गाइडलाइंस को भी फॉलो करने के लिए कहा गया था। इसके अलावा छात्रों को परीक्षा शुरू होने से पहले 2 घंटे पहले रिपोर्ट करना था अपने सेंटर पर, एग्जामिनेशन सेंटर पर। जेईई मेन 2022 जुलाई की जो सेशन की जो परीक्षा होने वाली है, 2 शिफ्ट में हुई है, हो चुकी है already. I am sorry about that, but this is something you know we are telling you what actually has happened, but may help you later when you go for the examination next time. परीक्षा का आयोजन सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक हुआ है, यानी कि अगली बार भी ये हो सकता है। टाइमिंग आप नोट कर सकते हैं। दूसरी शिफ्ट में परीक्षा दोपहर में 3 बजे से शाम 6 बजे तक आयोजित की जाएगी, यानी कि की गई है। और आगे भी जब आप एग्जाम देंगे हो सकता है यही टाइमिंग हो। हम जेईई मेन की परीक्षा देने वाले छात्रों को परीक्षा में अपीयर होने के पहले कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दे रहे हैं जो आखिरी टाइम पर उनके काम आ सकते हैं। उन छात्रों के लिए फ़ायदेमंद है जो इस परीक्षा के लिए जमकर मेहनत कर रहे हैं। ये ज़्यादा उनकी मदद करेगा जो ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं आखिरी मिनट की तैयारी के। ये कुछ इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण छोटे छोटे उपाय हैं। सबसे नंबर एक का उपाय, अव्वल नंबर का उपाय यह है कि हम आपको सलाह देंगे कि बार बार जो जेईई मेन परीक्षा में रिपीट हो रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उनको ख़ास तौर पर तैयार करें। समझ गए ना आप? आपको पुराने सालों के examinations के पेपर निकाल के लाने होंगे, आपको उस पर चेक करना होगा कौन कौन से क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं। उन क्वेश्चंस को आप परफेक्शन के साथ तैयार कर लीजिए। नंबर टू हमारा महत्वपूर्ण उपाय आपके लिए इंपॉर्टेंट टिप, किसी भी टॉपिक को रटने के बजाय उसको आप रिवाइज करने पर ध्यान दें। मैं आपको बताता हूँ कैसे रिवाइज करें। एक बार उसको पढ़ लें, ध्यान देते हुए काफ़ी चीज़ें आपके दिमाग में उतर जाएगी, लेकिन जब दूसरी बार आप उसी समय उसको पढ़ेंगे तो ऐसा आपको लगेगा कि याद हो गया। तीसरी बार पढ़ लेंगे, बंद कर दीजिए, आप खुद बोल करके अपने आप को बता देंगे। ये रिवीजन जो है ना, यही बेहतर है, रटने की आवश्यकता नहीं है। टिप नंबर तीन, तीन विषय फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, जानलेवा साइंस के विषय, इनके जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको आप रिवाइज कर लीजिए, उनकी लिस्ट बना लीजिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, उनको रिवाइज कर लीजिए। सिर्फ रिवीजन करना है जी। इसके अलावा जो फार्मूले आपको लगता है आप बार बार भूल जाते हैं, आपके दिमाग से निकल जाते हैं, उनको परीक्षा में जाने से पहले रिवाइज कर लें। एक उनकी लिस्ट बना लें, कागज़ में अलग से लिख के रख लें, दो तीन जगह पॉकेट में, आगे की जेब में, ऊपर शर्ट की जेब में, और जब भी आपको दो मिनट का भी इधर उधर टाइम मिला, एक मिनट के लिए आपने निकाला और सामने अपनी आंखों के सामने रखा, उन फार्मूलों को एक बार फिर से रिवाइज किया, फिर जेब में डाला, रट जाएंगे वो फार्मूले, कमाल कर देंगे। आपका दिमाग बहुत तेज़ है। जिस चीज़ को हम लोग ध्यान से देख करके समझने की कोशिश करते हैं वो याददाश्त में बहुत पक्का उतर जाती है, बड़े अंदर उतर जाती है। नंबर चार टिप हमारा आपके लिए, रिवीजन जब भी करें तो पूरा कंसंट्रेशन दें उस समय सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ, यानी कि आप दुनिया की कोई और बात ना सोचें, सिर्फ उस पर सोचें, वो बात, वो पंक्तियाँ, जो शब्द आप पढ़ रहे हैं उन पर सोचें, और पॉजिटिविटी के साथ, यानी आनंद के साथ, खुशी के साथ, आशा के साथ कि हाँ ये आ गया, ये आ गया, ये हो गया, आपको याद हो गया, ये तैयार हो गया, ये क्वेश्चन रेडी है, अब आप इसमें कोई परेशानी नहीं करेंगे। नंबर पाँच टिप्स, अपने अंदर का मौसम अच्छा रखिए, अंदर शांत रहिए, संतुलित रहिए, आत्मविश्वास को रखिए, कंसंट्रेशन यानी focused, exam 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 exam, बस दिमाग में यही चलना चाहिए। और इसके लिए छोटा सा एक अलग से आप काम कर सकते हैं, थोड़ा सा कभी-कभी सुबह शाम पाँच दस मिनट का मेडिटेशन कर लीजिए। देखिए बहुत जल्दी फोकस करने की क्षमता आपने विकसित हो जाएगी। तब ऐसा होगा कभी भी किसी भी मौके पर किसी काम पर आप अगर कंसंट्रेट करेंगे तो काफ़ी देर तक कंसंट्रेट कर पाएंगे, क्योंकि आपने वो क्षमता अपने अंदर विकसित कर ली है। टिप नंबर छः, ज़्यादा तनाव मत लीजिए, मस्त रहिए, मस्त रह के पढ़ाई करिए। होगा तो होगा, नहीं होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, दोबारा उतरेंगे मैदान में, दुश्मन को धराशायी कर देंगे। परीक्षा को लेकर आप ज़्यादा चिंता करते हैं तो आपके अंदर का आत्मविश्वास डगमगाता है, आपकी याददाश्त, आपकी एकाग्रता सब भंग होती है, सारा मौसम गड़बड़ हो जाता है। और ये मौसम अच्छा रहेगा तो जो आपने एक नज़र एक बार देख लिया होगा ना पचास साल पहले, तो वो भी याद रह जाएगा। याद रखिए, positivity is the main key for the success. दूसरी बात, अगर आप दुखी रहेंगे, परेशान रहेंगे, चिंतित रहेंगे तो आपके घर वाले ज़्यादा चिंतित रहेंगे। और सबसे बड़ी बात, आपके शरीर की प्रतिक्रिया उन चीज़ों पर डर करके होगी, यानी कि डिफेंसिव होके। और अगर आप पॉजिटिव होकर के पढ़ाई कर रहे हैं और चिंता नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, जितना है काफ़ी है, ज़बरदस्त है, हिला दूंगा, तो याद रखिए आपके बॉडी पॉजिटिव रिस्पॉन्स देगी और सब चीज़ें मजबूती के साथ आएंगी, अच्छाई से आएंगी, आपके दिमाग में उतरेंगी, बैठेंगी, रहेंगी और आपके काम आएंगी जब आप एग्जाम लिख रहे होंगे। टिप नंबर सात, एक या दो घंटे तक जब भी आप लगातार पढ़ाई कर लें, उसके बाद कसम खा के भाई मेरे छोटे छोटे ब्रेक ले लिया करो, ज़रूरी है। मशीन नहीं है ये, ये ह्यूमन माइंड है, मशीन का बाप है ये। मशीन के बाप का बाप का बाप, ग्रैंडफादर का भी ग्रैंडफादर, इतना पावर है आपके दिमाग में। इस पावर हाउस कहता हूँ मैं दिमाग को, इसको ब्रेक दिया करो, क्योंकि इसकी क्रिएटिविटी और बहुत सारी चीज़ें हैं जो साथ में चला करती है, और जो दुनिया की दूसरी मशीन है उनमें क्रिएटिविटी नाम की चीज़ें नहीं चला करती है, पेट्रोल चला करता है और बहुत सारी चीज़ें, डीजल वीज़ल चला करता है। तो अपने दिमाग के साथ न्याय कीजिए, उसको फिर से अपने आप को तैयार करने का छोटा-छोटा ब्रेक दिया करिए हर एक डेढ़ घंटे दो घंटे के बाद, ज़रूरी है, याद रखिए। फिर आप दोबारा आएंगे ना अपनी कुर्सी पर, ज़्यादा अच्छा याद होगा, ज़्यादा अच्छा कंसंट्रेशन होगा, ज़्यादा अच्छा समझेंगे आप चीज़ों को। टिप नंबर आठ, पेपर का जो पैटर्न है उसको जानने के बारे में, परीक्षा में जब आप बैठेंगे तो प्रश्न पत्र कैसे हल करेंगे इस बारे में, और परीक्षा में जो रणनीति आपको तैयार करनी है उसके तैयारी के लिए, उसको लेकर के आप पिछले कुछ सालों के प्रश्न पत्रों को कई बार अच्छी तरह से ध्यान से पढ़ें तो आपको पता चलेगा पेपर का, आपके एग्ज़ाम के पेपर का पैटर्न क्या है। आप परीक्षा में प्रश्न पत्रों को किस तरह से हल करेंगे, कैसी सहूलियत होगी, पहले कौन सा सवाल करेंगे, बाद में कौन सा करेंगे, उन सवालों को जो पहले आ चुके हैं एग्जाम में उनको देख के आपको इसका आइडिया लग जाएगा और रणनीति भी आप तैयार कर सकेंगे। अच्छा, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पैटर्न भी पता चल गया है, हल करने का तरीका भी उनका मतलब समझ में आ रहा है, कौन सा पहले करें कौन सा बाद में करें, और उसके लिए रणनीति यानी पढ़ाई किस तरह से करें वो भी आप अपने आप ही ढूंढ लेंगे, उसका रास्ता निकाल लेंगे। वैसे तो सारी दुनिया कहती है, मैं भी बता रहा हूँ, लेकिन अलग से भी मैं कह रहा हूँ कि पढ़िए, मस्ती से पढ़िए, आराम से पढ़िए और कॉन्फिडेंस के साथ पढ़िए, बिल्कुल हो जाएगा। आखिरी नवा टिप है, आखिरी नहीं दस टिप है हमारे पास। नवा टिप यह है कि अगर आप ध्यान दें कि परीक्षा शुरू होने में कम से कम आधे घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर आप नहीं पहुँचे तो क्या होगा, समझ गए ना। इसलिए ध्यान दें कि आप टाइम से बहुत पहले पहुँच जाएँ। अगर आपको दो घंटे पहले बुलाया है तो आप ढाई घंटे या तीन घंटे पहले पहुँचने का ध्यान दें, ताकि रास्ते में कोई दुर्घटना, कोई परेशानी, कोई रोड ब्लॉक, कोई रोड जैम अगर जैसी स्थिति आ जाए तो आप पैदल चल करके भी परीक्षा स्थल तक पहुँच सकते हैं और भी कई रास्तों से जा सकते हैं। अगर कम से कम एक घंटे पहले आप निकलेंगे, याद रखिए एग्ज़ाम है ये, इसका एक टाइम है, उसके बाद आप लेट पहुँचेंगे तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी, साल आपका ख़राब हो जाएगा। तो टाइम पर मत जाइए, टाइम से पहले जाइए, कम से कम से कम एक घंटे पहले जाइए, मस्त रहिए वहाँ पे, खोलिए अपना टिफ़िन विफिन कुछ बढ़िया से खाइए पीजिए, इधर उधर देखिए, दिमाग हल्का कीजिए, एक आध दो नज़र डाल लीजिए जो चिट्स आपने रखी, चिट यानी कि पॉइंट्स बना के रखे, और बस काफ़ी है, तैयारी तो आपके पहले हो चुकी है। कूल, आखिरी समय पे अपने आप को शांत रखें, ठंडा रखें। दसवां हमारा टिप है, बहुत महत्वपूर्ण है, किसी भी एग्जाम में आपके काम आएगा। ये जो सारे टिप हैं हमारे, आपके किसी भी एग्जाम में काम आएंगे, सिर्फ जेईई के लिए नहीं। परीक्षा केंद्र पर आप दोस्तों के साथ बैठ करके परीक्षा के विषय में पूछने का कि ये सवाल आएगा, वो सवाल आएगा, ये कैसी तैयारी की है, क्या इसका क्या हो सकता है, उसका किसी भी तरह की बातचीत से बच्चे परीक्षा के समय आप दोस्तों से बात करने से ही बच्चे अलग बैठे, कंसंट्रेट करें, शांत रखें, अपने आप को खुश रखें, तो दुनिया की दूसरी चीज़ों के बारे में सोचें, खाए पिए, जूस पिए, जो भी करना है कीजिए, लेकिन दोस्तों से आप बात करेंगे तो अनावश्यक तनाव भी आपको मिल सकता है, अनावश्यक डिस्ट्रैक्शन भी हो सकता है आपका। बहुत सारी चीज़ें हैं। इस समय, सिर्फ इस समय के लिए कम से कम एग्ज़ाम के पहले आप दोस्तों से बातचीत करने से बचें, सिर्फ अपनी पढ़ाई पर, अपने दिल के अंदर के मौसम की शांति पर ध्यान दीजिए। चलता हूँ, लेता हूँ अनुमति, जाते जाते कहूँगा पानी बचाइए, सबको सिखाइए, पेड़ लगाइए, सबको सिखाइए। नमस्कार।